हे गाइस, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel Steno Tubers. और आप जानते हैं कि आ, कल SSC STENO का पेपर था 2019 का, तो दो शिफ्ट्स में हुआ था और आज भी ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को भी दो शिफ्ट्स में पेपर हो चुके हैं। और आ, मैंने पर्सनली कुछ लोगों से बात करी है और आ, उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से मुझे अपना रिव्यू दिया, एनालिसिस दिया कि किस तरीके से पेपर आया था और कितना, कितने अटेम्प्ट्स अच्छे हो सकते हैं, कितने मैक्सिमम क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकते हैं और किस किस लेवल के थे क्वेश्चंस, कहाँ से कैसे पूछा गया था। तो काफ़ी डिटेल में उन्होंने मुझे बताया है और उसी के बेसिस पर आज ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो SSC STENO 2019 review of twenty third of December 2020। आइए देखते हैं कि क्या चीज़ें ऐसी हैं जो आपको ध्यान में रखना है अपने कल के एग्ज़ाम के लिए। So let's move. तो पहले मैं बात कर लेती हूँ। In the first shift at least six to seven questions were asked from the current affairs section which varied in second shift by two three questions and was of a good level. तो पहली शिफ्ट की अगर हम बात कर लेते हैं तो उसमें छः से सात या पाँच से छः क्वेश्चंस थे जो सीए से पूछे गए थे, यानी कि करंट अफेयर्स से, और उनमें भी लेवल था। ठीक है, आप ये नहीं कह सकते कि वो बहुत ही आम क्वेश्चंस थे। जो कि सेकंड शिफ्ट में हम हम देखते हैं कि दो से तीन क्वेश्चंस पूछे गए थे करंट अफेयर्स के, ठीक है, और अच्छे लेवल के थे, was of a good level. ठीक है, सेकंड हम बात कर लेते हैं overall the English English section was easy. तो जो हमारी इंग्लिश आई थी वो ओवरऑल uh, ईजी आई थी और कोई भी एवरेज प्रिपरेशन वाला बच्चा उसको अच्छे से कर सकता था। All right, idioms and phrases were easy. Twenty questions from cloze test were seen. As usual twenty question cloze test से आए थे। The reasoning section was a bit time taking and tricky but could be solve with concepts. जो हमारा रीजनिंग सेक्शन था वो उसमें टाइम लग रहा था और ट्रिकी भी था, बट अगर कॉन्सेप्ट आपकी क्लियर थे और थोड़ा सा आपने ट्रिक्स वगैरह अप्लाई करी है या आप लॉन्ग मेथड से ना करके शॉर्ट मेथड से अगर आपने उसको किया तो आप अच्छे से उसको सॉल्व कर सकते हैं। हाँ, टाइम ज़रूर आपको लग सकता है थोड़ा सा ज़्यादा लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। और बाकी हम देख लेते हैं तो missing missing series questions were a bit difficult. ये भी मुझे उन्होंने बताया कि मिसिंग सीरीज़ और जो नंबर सीरीज़ थी, पजल्स थे, तो ये ऐसे ऐसे क्वेश्चंस भी थे जो लास्ट तक शायद आपके वो कॉन्सेप्ट ना क्लियर हो सके या ना आए, तो उनमें टाइम वेस्ट करने से अच्छा है कि आप उनको छोड़ दीजिए। Puzzles were seen in the reasoning section and those were of good level. Puzzles भी आए थे और काफ़ी अच्छे लेवल के थे। तो the first shift of today's exam was moderate. आप ये कह सकते हैं ईजी तो नहीं थी बट मॉडरेट थी। ओके, लेट्स मूव. तो हम रीजनिंग सेक्शन की बात कर लेते हैं अगर, तो आप इसमें देख सकते हैं कि पेपर फोल्डिंग से एक से दो क्वेश्चन आए थे जो कि मॉडरेट लेवल के थे। एम्बेडेड फिगर से एक क्वेश्चन था, easy to moderate. Blood relation से एक क्वेश्चन था, डिफिकल्ट।
मिसिंग नंबर से सात से नौ क्वेश्चन थे। सी मैंने जब आपको बताया था लास्ट ईयर लास्ट एग्जाम की जब मैंने एनालिसिस की थी, तब ये आपको मैंने बताया था कि, अ, 2018 में भी टीसीएस ने काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में मिसिंग नंबर्स और नंबर सीरीज़ के क्वेश्चंस डाले हुए थे। तो ये मैंने पहले ही बोल रखा था कि आपको उनकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से करनी है कि वहाँ जाके आप उसमें कंफ्यूज ना हो। एनालॉजी के भी पाँच छः, पाँच से छः क्वेश्चन थे मॉडरेट लेवल के, और अरिथमेटिक रीजनिंग हमारी आई थी दो से तीन क्वेश्चन इसके भी पूछे गए थे। नंबर एंड वर्ड सीरीज थी दो से तीन क्वेश्चन थे मॉडरेट टू डिफिकल्ट। क्लासिफिकेशन हमारा पूछा गया था दो से तीन क्वेश्चन थे इसके, मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल के थे। कोडिंग डिकोडिंग पूछी गई थी एक से दो क्वेश्चन, तो मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल के थे। डिस्टेंस और डायरेक्शन का क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन था आया था। मिरर इमेज का एक क्वेश्चन आया था, इजी था। लॉजिकल वेन डायग्राम का दो क्वेश्चन आए थे, moderate to difficult. Figure series के हमारे दो क्वेश्चन थे जो इजी से मॉडरेट थे, और कैलेंडर का एक क्वेश्चन था। यानी कि आप देखिए पिछली बार कैलेंडर को इंपॉर्टेंस नहीं दी गई थी, बट इस बार कैलेंडर से क्वेश्चन आ रहा है और ज़्यादा कोई टफ क्वेश्चन नहीं आ रहा, बट वो बस यही पूछते हैं कि इस, इस डेट को कौन सा डे पड़ेगा। तो इतना तो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करके वहाँ पे जाना है। मैथमेटिकल ऑपरेट ऑपरेशंस में दो से तीन क्वेश्चन आए थे इजी टू मॉडरेट में, और पजल आई थी हमारी एक क्वेश्चन, इसमें तो एक ही क्वेश्चन बताया है, शायद उनके शिफ्ट में ज़्यादा हो। अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स, तो इसमें दो क्वेश्चन आए थे, इजी थे ये। ओवरऑल आप कह सकते हैं कि रीजनिंग आपकी मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल की थी, ठीक है। उन्होंने मुझे बताया कि अ, ऐसा नहीं कि आप रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते, बट आपको ये है कि आपको थोड़ी शॉर्ट ट्रिक्स वगैरह, या मैंने बोला था कि ओरल कैलकुलेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए, थोड़ा सा आपको ट्रिक्स पे काम करना बहुत ज़रूरी है अपने लिए। हमेशा आप लॉन्ग मेथड नहीं यूज़ कर सकते हैं। ऑल राइट, अब हम बात कर लेते हैं हमारी जनरल अवेयरनेस के सेक्शन की। तो देखिए हिस्ट्री के क्वेश्चन आए थे हमारे दो से तीन, जो कि इजी से मॉडरेट थे। सी हिस्ट्री का क्या फंडा है मैं आपको बताती हूँ। अगर आपने हिस्ट्री पढ़ रखी है और अगर आपने सिर्फ एक बोलते हैं ना कि गो थ्रू कर रखा है आपने, अ, एक सरसरी निगाहों से उसको पढ़ा है, ज़्यादा डीप में जाके आपने उसकी नॉलेज नहीं ली है, तो ये डिपेंड करता है कि उन्होंने जो भी क्वेश्चन पूछा है अगर आप लॉजिक लगा के या थोड़ा सा भी अपना माइंड यूज़ करके अगर वो सॉल्व कर सकते हैं तो वो क्वेश्चन आपको आ जाएगा। और अगर हिस्ट्री में कुछ ऐसा पूछ लिया गया, भले ही आपने पूरा मुग़ल पढ़ रखा हो या आपने अकबर के बारे में एक एक चीज़ पढ़ रखी हो या कुछ उन्होंने ऐसा पूछ लिया जो आपने कभी भी नहीं पढ़ा है, तो ट्रस्ट मी आप उसको अंदाजे से नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि चारों के चारों ऑप्शंस बहुत सिमिलर दिए होते हैं। तो इसमें तो सिंपल सा फंडा है, अगर आपको आता होगा आता होगा और नहीं आता होगा तो आपको छोड़ देना है। ज्योग्राफी की हम बात कर लेते हैं, तो अगर इस इसी में जिसने अच्छे से पढ़ाई की होती है वो ही इसके क्वेश्चन सॉल्व कर सकता है, ठीक है। और इजी लेवल के क्वेश्चन तो नहीं पूछे जाते हैं ज्योग्राफी से, तो पाँच से छः क्वेश्चन इसमें भी देखे गए हैं। पॉलिटी से हम बात कर लेते हैं तो चार से पाँच क्वेश्चन थे और मॉडरेट लेवल के थे।
ठीक है, मतलब आप कह सकते हैं, अ, इन शॉर्ट कि हलवा लेवल की पॉलिटी नहीं पूछी गई थी। इकोनॉमिक्स से हम बात कर लेते हैं तो दो क्वेश्चन थे, easy to moderate. Current affairs जैसे मैंने कहा आठ से नौ क्वेश्चन मॉडरेट। साइंस के क्वेश्चन काफ़ी अच्छे थे, दस से बारह क्वेश्चन थे तो मॉडरेट लेवल के थे, और बाकी मिसलेनियस जो भी थे अदर्स में दस से ग्यारह क्वेश्चन यानी कि मॉडरेट। ओवरऑल आप ये कह सकते हैं कि जनरल अवेयरनेस का भी सेक्शन जो हमारा था वो मॉडरेट लेवल का था, हार्ड लेवल का था, आप इजी नहीं बोल सकते उसको। So let's move to English. English में हम देख लेते हैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट, इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस पाँच हैं और जो, अ, लेवल था वो इजी टू मॉडरेट था। सी, अ, इसमें मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कि क्या आपको क्लोज पैसेज और, अ, कॉम्प्रिहेंशन में क्या चीज़ें करनी है। एरर डिटेक्शन भी अच्छी आई थी, इडियम्स फ्रेजेस भी अच्छे थे, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अच्छा था, इजी था आया था, एंटोनिम सिनोनिम भी। देखिए वो कैप्स जो एसएससी पूछ रही है इस बार SSC STENO में, तो कोई, अ, आपको बहुत ही अदर प्लानेट से वो कैप्स नहीं पूछ रही हैं, वो आपको अच्छे से पता होंगी। अगर आपने थोड़ी सी अच्छे लेवल की तैयारी करी है तो वो कैप्स आप कर ले जाएंगे। स्पेलिंग चेक पे क्वेश्चन था, इनडायरेक्ट डायरेक्ट, अ, वॉइस नरेशन पे क्वेश्चन था, क्लोज टेस्ट का भी, अ, था, दो क्वेश्चन थे, बीस बीस, अ, क्वेश्चन थे उसमें, और मिसलेनियस चार पाँच, चार से पाँच क्वेश्चन। तो ओवरऑल इंग्लिश हमारी इजी टू मॉडरेट थी। ओके, अब हम देखते हैं कि गुड अटेम्प्ट जो हैं वो, अ, फर्स्ट शिफ्ट की बात कर लेते हैं। तो गुड अटेम्प्ट्स आप कह सकते हैं कि अगर रीजनिंग की हम बात करें तो थर्टी फाइव से फोर्टी या इसके अबव भी आपने किया है तो आपका वो गुड अटेम्प्ट में शामिल हो जाएगा। जीए की हम बात करें तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन भी, that means ये समझिए कि आपके अच्छे, अ, अटेम्प्ट्स हैं ये। इंग्लिश की हम बात कर लें तो एटी टू नाइन्टी जिसने भी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, ओवरऑल हमारे वन फिफ्टी प्लस जिसने भी अटेम्प्ट किया है तो उसका जो है गुड अटेम्प्ट माना जाएगा। ओके, लेट्स मूव। अब मैं बात कर लेती हूँ जो क्वेश्चन पूछे गए थे, तो कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। See, citizenship is given in which part of the constitution, तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन था। Schedules related questions were asked. अच्छा, थर्ड था Piyadasi, title was given to which of the ruler, तो Ashoka the great. Black pagoda is the name for which temple, ये भी पता होना चाहिए, बहुत, बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है। Bhoodan movement is associated with, what are the number of stitches in baseball. हाँ, ये मान सकती हूँ कि ये, अ, नहीं पता होगा किसी को, तो ये क्वेश्चन हार्ड है तो सबके लिए ही हार्ड है ना, बट आपको ये क्वेश्चन तो आपको पता ही होने ही चाहिए। अगर आपको ये क्वेश्चन लग रहा है कि टफ है या हार्ड है तो फिर आपकी, अ, तैयारी में कहीं दिक्कत है, बट अगर आपको ये क्वेश्चन आते हैं इजी टू मॉडरेट लेवल में तो ये आपको अच्छे से आंसर करने ही करने चाहिए थे। ओके, अब मैं बात कर लेती हूँ जो कुछ बच्चों ने अपनी, अ, एनालिसिस दी थी, अपने एक्सपीरियंस शेयर किए थे, तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, मैं बता देती हूँ। Which place is not related to Gautam Buddha, options we do not have.
सेकंड है कैपिटल ऑफ अवंती पूछी गई थी। थर्ड भूदान मूवमेंट, फोर्थ है father of modern nursing, fifth है वर्ल्ड टॉयलेट डे पूछा गया था, सिक्स में बिहू डांस पूछा गया था, सेवन्थ है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के ऊपर क्वेश्चन था कि इसमें टॉप स्टेट कौन सा है। फिनेंस कमीशन आर्टिकल पूछा गया था कि ये किस आर्टिकल में आता है। नाइन्थ हमारा है सिटीजनशिप विच पार्ट, सी मैंने पहले बताया, ओके डन। नेक्स्ट हम देखते हैं, अ, पांच म्यूजियम <coughs> सॉरी म्यूजियम बनाने की घोषणा की गई है, ऑप्शंस में से कौन सा उसमें शामिल नहीं है ये भी बताना था। <coughs> ओके सो, अ, जो म्यूज़ियम, अ, बनाने की घोषणा की गई है उसमें से ऑप्शन दिए गए थे, ये बताना था कि उसमें कौन सा नहीं है। Rakhigarhi and the options are there. Piyadasi Ashoka का नाम था। Which of the following is a dance form, Sattriya, ये आपको, अ, लूसेंट में मिल जाता। पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर पूछी गई थी तो सिक्सटीन, अ, टू थाउजेंड सिक्सटीन के लिए। महेंद्र सिंह धोनी को, अ, लेफ्टिनेंट रैंक कब मिली ये पूछा गया था। Highest peak of Myanmar, president से रिलेटेड एक आर्टिकल पूछा गया था। ओके, विलियम फोर्ट किस रिवर के किनारे है ये पूछा गया था। म्यांमार को सबसे, म्यांमार की सबसे ऊंची चोटी पूछी गई थी। क्वारंटाइन वायलेशन से रिलेटेड आर्टिकल था। सीबीडीटी की स्कीम विवाद में विश्वास, इसके बारे में पूछा गया था। एलिफेंट की नस्लें यानी कि इसकी स्पीसीज के बारे में पूछा था। ब्लैक पगोडा के बारे में पूछा था। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो, अ, पूछे गए थे। और अब मैं आपको अपनी, अ, ओपिनियन बता देती हूँ कि जितने भी मुझे रिव्यूज़ और एनालिसिस मिली हैं तो उसके, अ, ऊपर बेस्ड मैं आपको बताती हूँ कि क्या चीज़ें और कैसी थी। तो सी, अ, इंग्लिश में अगर हम बात कर लेते हैं, सबसे पहले मैं बात कर लूँ कि क्लोज टेस्ट में, जो कि काफ़ी डर आता है। तो क्लोज टेस्ट की अगर हम बात करते हैं तो क्लोज टेस्ट जो भी आए थे वो ईजी लेवल के थे, मतलब अच्छे थे। आप ये नहीं कह सकते कि आप उसको कर नहीं सकते। अगर आपकी नॉर्मल भी प्रिपरेशन है या आपने थोड़ा बहुत भी तैयारी की है इसके ऊपर तो आप आराम से उसमें ऑप्शन टिक कर सकते हैं। अच्छे ऑप्शन थे और इजी थे क्लोज टेस्ट। ओके, अब हम बात कर लेते हैं हमारे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की, आरसी की। तो इसमें, अ, तीन पैसेज दिए गए थे। ओके, तीन पैसेज में से दो, दो पैसेज थे वो हार्ड लेवल के थे, थोड़ा टफ थे, और जो एक पैसेज था वो हमारा इजी दिया गया था। सी, अ, पैसेज के ऊपर मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें ये बताना चाहूँगी कि देखिए आपको करना क्या है कि पैसेज हमारे जो हैं वो लेंदी आ रहे हैं। ऑल राइट, पैसेज हमारे लेंदी आ रहे हैं और जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं वो उनके आंसर्स अगर आपको ढूंढने हैं तो आपको पैसेज में उसकी हिडन मीनिंग पता करनी होगी। सी, पहले जो हमारे पैसेजेस आते थे वो आते थे 2017 तक मैं बात कर लूँ तो पैसेजेस हमारे ऐसे आते थे कि आपने सिर्फ क्वेश्चन देखा और उस पैसेज में आंसर देखा, उस लाइन में ही आपको वो आंसर मिल जाता था। ओके, <coughs> सॉरी, तो ऐसा होता था। और अब की हम अगर बात कर लें तो आपको एटलीस्ट एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए, जैसे लाइक आपकी थीम है या कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो आपको पैसेज को अच्छे से पढ़ के ही पता चलेंगी, या हो सकता है आपको एक से दो बार उस पर अच्छे से पढ़ना पड़े या फिर से क्वेश्चन पे वापस आना पड़े, तो इस चक्कर में भी हमारा टाइम वेस्ट हो जाता है। तो आपको करना क्या है कि आपको पहले तीनों पैसेजेस की चार चार लाइन स्टार्टिंग की पढ़ लेनी है और उन चार लाइन से अगर आपको लगता है कि जो भी पैसेज इजी है वो पैसेज आपको पहले कर देना है। ओके, उसके बाद आप दूसरे या तीसरा पैसेज कर लीजिएगा। तो आपको देखना यह है कि आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। बाकी इंग्लिश हमारी इजी है, ठीक है, सिर्फ मैं, अ, पैसेजेस की बात कर रही हूँ अगर, तो आपको इसमें क्या करना है, अगर आपको लगता है कि आप उसके आंसर्स ढूंढ सकते हैं और तुरंत तुरंत ढूंढ सकते हैं बिना टाइम वेस्ट किए, तो आप बिल्कुल उसको अटेम्प्ट करिएगा। और अगर आपको लगता है कि आपका टाइम जा रहा है तो, या आपका ऐसा कोई क्वेश्चन है जो आपको आ रहा है, बिल्कुल अच्छे से आ रहा है, तो उसको पहले ख़त्म करके तब आप वापस से पैसेज पे आइएगा। ऑल राइट, और <clears throat> अब मैं बात कर लेती हूँ रीजनिंग की। तो एज इट इज़ रीजनिंग हमारी लेंदी आ रही है और कैलकुलेटिव है, ठीक है, कैलकुलेशन काफ़ी है, बट अगर थोड़ा बहुत भी आपने शॉर्ट ट्रिक्स पे काम किया है अपने और प्रैक्टिस अच्छी की है और कॉन्सेप्ट आपकी क्लियर है अगर, तो आप रीजनिंग अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। ओके, और मिसिंग सीरीज़ और पजल्स एंड नंबर सीरीज़ की मैं बात कर ली हूँ, बात कर लूँ तो ट्रिकी हैं, बिट ट्रिकी हैं ये, डिफ़िकल्ट हैं ये, ऐसा नहीं है क्योंकि कई कई क्वेश्चंस लास्ट मोमेंट तक भी नहीं आ रहे हैं। और <clears throat> इसमें टाइम अगर आपका, अगर आपको लग रहा है कि वो क्वेश्चन आपका नहीं आ रहा है तो वो उसमें टाइम आप मत वेस्ट करिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। हम बात कर लेते हैं जीए की। तो जीए की अगर हम बात करें तो हमारे करंट अफेयर्स के क्वेश्चन ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स या सेवन टू एट ये ऐसे ही पूछे जा रहे हैं। तो अब आपने जो करंट अफेयर पढ़ रखा है पढ़ रखा है, अगर उसमें से क्वेश्चन आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप इतना ज़्यादा आप कवर नहीं कर सकते हैं। ओके, एंड स्टेटिक जीके की मैं बात कर लूँ अगर बाकी जीके पोर्शन की, तो हाँ क्वेश्चंस थोड़े से हार्ड हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि आपको, अ, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना है। जो भी क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे हैं उसको आप मार्क करके या रिव्यू करके टैग करके नेक्स्ट तुरंत बढ़ जाइएगा। अब मैं बता देती हूँ कि आप कि आपको क्वेश्चन पेपर अब कैसा अटेम्प्ट करना है, क्योंकि जो मैंने वीडियो बनाया था वो मैंने लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग बनाया था, तब जैसा पेपर आया था, एंड इस बार तो उससे भी थोड़ा सा डिफ़िकल्टी लेवल ज़्यादा है। एंड I don't know कि, अ, ये वैकेंसीज कम होने की वजह से हैं या क्या लेवल ऐसा क्या रखा है, I don't know, ये बाद ही में पता चलेगा। <clears throat> देखिए नॉर्मलाइजेशन की अगर हम बात कर लें तो आप गेस नहीं कर सकते कि किस शिफ्ट में कितना, कितने मार्क्स बढ़ेंगे या घटेंगे, वो आपको बाद में ही पता चलेगा। एसएससी जिस भी हिसाब से डिसाइड करेगी वो आपको बाद में पता चलेगा। ओके, तो आपको बता देती हूँ how to attempt the question paper. See, सबसे पहले मैं बता दूँ कि इसमें हंड्रेड नंबर की आती है इंग्लिश। तो आपको करना क्या है कि सबसे पहले आप इंग्लिश निपटाइए, सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले इंग्लिश निपटा के एक्सेप्ट दैट रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, उसको छोड़ के आप जितनी भी इंग्लिश है वो निपटा लीजिए। <coughs> Sorry, bear with me, actually मुझे थोड़ा सा <clears throat> कफ है। तो आपको करना क्या है कि इंग्लिश <clears throat> आपको हंड्रेड नंबर की पहले ही ख़त्म कर लेनी है, सिवाय रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के। आप उसको तीन कॉम्प्रिहेंशन आप छोड़ दीजिएगा, ओके। <clears throat> अगर आपने इंग्लिश पहले कर ली, क्योंकि ये ज़्यादा क्वेश्चन है अमाउंट में, तो आपको ऐसा ना हो कि आपकी इंग्लिश के क्वेश्चन छूट जाएं। और ये भी होता है कि हम स्टेनोग्राफर्स जो होते हैं, जो पर्टिकुलरली SSC स्टेनोग्राफर की तैयारी कर रहे होते हैं, तो हमें इंग्लिश पे ज़्यादा ही फोकस करना रहता है, ओके। उसके बाद <clears throat> आपको आ, क्या करना है कि आपको जीएस सेक्शन पे जाना है और जो भी आपको एक एक जिसको बोलते हैं कि एक एक ग्लिम्स में, यानी कि क्वेश्चन देखा आपने, चारों ऑप्शंस देखे, अगर वो आपको आता होगा तो आपको तुरंत क्लिक कर जाएगा माइंड में, अगर नहीं आता होगा तो तुरंत आपको आगे बढ़ जाना है। तो ऐसे ऐसे करके तुरंत ही दस, बिल्कुल पाँच से दस मिनट में ही आपको अपनी जीए फिनिश करनी है, क्योंकि अगर हार्ड आ रही है तो हो, वो सबके लिए हार्ड है, और अगर आपकी काफ़ी अच्छे लेवल की तैयारी है तो हो सकता है आपको उसमें से क्वेश्चंस आ जाएँ, या फिर एवरेज भी तैयारी है, हो सकता है कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस हों जो आपको एवरेज ही वाले मिल जाएँ, तो वो भी आप तुरंत टिक करके ऑप्शन वहाँ से उसको ख़त्म करिए। अब आपका बचता है रीजनिंग सेक्शन। तो एक बारी में रीजनिंग के जितने भी क्वेश्चंस हैं, अगर आपको एक बोलते हैं ना ग्लिम्स में नज़र में दिखते हैं कि अगर वो आपको लगता है कि आप कर सकते हैं या आपका आंसर आ जाएगा बिना ज़्यादा टाइम लिए हुए, तो उसको सारे फाइनल करिए, ओके। जिस भी क्वेश्चन में आपको लगता है कि इसमें ज़्यादा टाइम ले जाएगा उसको तुरंत मार्क करके आगे बढ़िए। उसके बाद तुरंत आप इंग्लिश में आइए और जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपको ईजी वाला लगता है <clears throat> या तो आप तीनों ही अटेम्प्ट कर लीजिए मेरे हिसाब से। इंग्लिश देखिए, इंग्लिश में क्वेश्चन छोड़ना थोड़ा सा दिक्कत कर देता है हमारे लिए, क्योंकि हमारी जो मेन स्कोरिंग, हमारा मेन स्कोरिंग पार्ट है वो इंग्लिश ही है। तो आप इंग्लिश में जो भी आपके क्वेश्चंस बचे हों या मार्क किए हुए हों वो अटेम्प्ट करिए, और जो आपके लास्ट में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बचा अगर, तो उसको अटेम्प्ट करके करने के बाद फिर आप तुरंत रीजनिंग रीजनिंग पे जंप करिए। और जितना भी टाइम आपके पास बचा होगा तो रीजनिंग के जो क्वेश्चंस नहीं आ रहे थे या आपको लग रहा था कि टाइम कंज्यूमिंग है, उसके बाद उस, उनको सारों सारे को अटेम्प्ट करने के बाद ही आप अपना पेपर फाइनल करिएगा। ऑल राइट, तो मेरा <clears throat> मेरे मेरे हिसाब से तो आपके लिए यही सही रहेगा, क्योंकि इस बार थोड़ा सा पैटर्न में चेंज हो रहा है, तो इस हिसाब से ही आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। तो यही ये था मेरा opinion. Thanks for watching Stenotubers, stay tuned, bye bye.